ये देखो, हमने ये दो चार पत्तियां तोड़ी, ये खा लिया। आप सीधे खा सकते हो। ये ये ध्यान रखिए, मिट्टी वाली हमने नहीं खाई है, मिट्टी जड़ में है, ऊपर वाली साफ है क्योंकि ये जंगली एरिया है तो जंगल में धूल धक्कड़ होता नहीं है, इसलिए ये साफ है। और ये देखिए छोटी वाली हम खा रहे हैं, ये छोटी वाली खा लिया, और ये बड़ी देखिए फूल पत्ता सब लगा हुआ है, ये देख लीजिए, ये भी हमने खा लिया, कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई नुकसान। नमस्कार भाई बहनों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे अपनी जिंदगी में। तो आज आइए फिर मैं हाजिर हुआ हूं आपके सामने एक नई जड़ी बूटी के साथ। तो आप देख लीजिए, ये मेरे हाथ में है, यह ये देख लीजिए, ये ये जड़ी बूटी है, पहचान लीजिए अच्छी तरीके से। और ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही रामबाण औषधि है। तो एक ये है, तो मैं इनका फायदा बताऊंगा। और ये आपको किस किस, ये दो प्रकार की है, मैंने आपको दो प्रकार बताया, तो सबसे पहले नाम ही आपको बता रहा हूं मैं इसका। यह देख लीजिए, अच्छी तरीके से पहचान लीजिए, अच्छी तरीके से पहचानिए दो प्रकार की। ये बड़ी दूधी कहते हैं इसको, और ये छोटी दूधी है, आप पहचान लीजिए, दोनों दूधी है। तो ये दूधी आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही बढ़िया रामबाण औषधि है, रामबाण औषधि। अगर किसी भाई बहन को पेचिश पड़ रही हो, Dysentery लगी हो, तो आप इसको, चाहे ये छोटी दूधी मिल जाए या चाहे बड़ी दूधी मिले, दोनों में से कोई भी मिले तो आप इसको बांट करके पी लीजिए, बांट करके पी लीजिए थोड़ी सी, तो आप देखेंगे कि थोड़ी देर में ही आपकी पेचिश बंद हो जाएगी। मतलब पेचिश बंद हो जाएगी, बिल्कुल टट्टी नहीं बंद होगी, आपको समय पे आना जैसे आना चाहिए उस प्रकार से आएगी। जो पी बिल्कुल गीली आती थी या पतली टट्टी आती थी वो जाम हो जाएगा, फिर आपको साधारण जैसे आना चाहिए वैसे ही आने लगेगी। आप चाहे इसको पाउडर के रूप में ले लें या फिर आप इसको ताजी ले लें, तो ये ताजी भी मिल, मिल जाती है, हर जगह उग जाया करती है। ये, ये तो लगभग छोटी वाली हर जगह मिल जाती है, ये थोड़ा जहाँ जल्दी ना मिले पर ये लगभग हर जगह मिल जाया करती है। तो आप इसको ताजी को ले लें, नहीं तो फिर आपको पंसारी की दुकान में इसका पाउडर के रूप में मिल जाता है, पंचांग के रूप में। पंचांग का मतलब ये हुआ, ये जड़, अब ये जड़ वगैरह है, ये कमेंट ना करिएगा भाई मेरे, क्योंकि ये अभी मैंने ताजी हार्वेस्ट किया था, देखिए मिट्टी लगी हुई है, तो आप कमेंट ना करिए कि मिट्टी लगी हुई है भाई। तो ये देख लीजिए, ये तो ये बड़ी वाली है। तो इनका पूरा पंचांग, ये फूल है, पत्ते हैं, डंठल है इसका, तना और ये जड़ जड़ वगैरह। तो इसको क्या करना है कि जब भी आपको बाजार से लाना है, पंचांग लाना है, तो इसको एक बार धो लेना है, सही तरीके से धो लेना है, क्योंकि कूड़ा करकट बीन ले। और अगर पाउडर फॉर्म में लाते हैं तो आपको एक चम्मच, आप एक चम्मच, अगर शुगर नहीं है तो आप मिश्री मिला करके भी ले सकते हैं या शहद मिला करके भी ले सकते हैं, तो आपको बहुत बढ़िया रामबाण औषधि है ये। तासीर में ये ठंडी होती है, अगर माताएं बहनें हमारी इसको आराम से ले सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर माताओं बहनों को दूध बच्चे के लिए कम होता है तो उसके लिए भी ये बहुत बढ़िया है। अगर जिस माँ बच्चे के लिए दूध की मात्रा नहीं निकल पा रही है, कम होता है, तो उस वो माताएं भी इसको सेवन कर सकती हैं। अगर किसी तरीके से प्रेगनेंसी में कोई दिक्कत है तो उसके लिए भी ये बहुत बढ़िया रामबाण औषधि है। गर्भधारण करने वाली माताएं बहनें इसको इस्तेमाल कर सकती हैं, पर हाँ एक बार वैद्य से जरूर संपर्क कर लें, जानकारी कर लें। और ये बहुत बढ़िया औषधियां हैं, आप इनको बिल्कुल अपने जीवन में शुमार करें, लाएं। आप आज, आजकल आप लोग आयुर्वेद को भूलते जा रहे हैं, सीधे सरकारी अस्पताल में भागने लग गए। सरकारी अस्पताल में जाएंगे, आपको एक मर्ज सही सही कर देगी, दूसरा मर्ज तैयार कर देगी। आप Dysentery की लेने दवाई जाओगे, अगर इसको पीते हो तो ये फायदा ही करेगा, नुकसान नहीं करेगा, और दूसरे मर्ज भी करेगा सही। पर अगर अंग्रेजी दवाई लेकर के Dysentery खाते हो तो आपकी टट्टी को तो सही कर देगा वो, पर आपके सीने में जलन, आपके हृदय को दिक्कत, तो ये नुकसान करने लग जाएगी। तो इसलिए आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां कोई नुकसान नहीं करती हैं। आप आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को इस्तेमाल करें और इनको खाएं। ये लोग खा सकते हो, आप आराम से खा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई नुकसान करने वाली आइटम नहीं। तो आप इसको जरूर खाएं और इस्तेमाल करें, और बहुत बढ़िया स्वास्थ्य के लिए बहुत बढ़िया रामबाण औषधि है। वीडियो क्योंकि ज्ञानवर्धक वीडियो और योगा प्राणायाम वीडियो और ये आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों की वीडियो एक बजे प्रतिदिन हमारी आती है। और ऊपर हमारा स्क्रीन में Mobile नंबर चल रहा है। अगर किसी भाई बहन को अगर हमसे कोई जानकारी लेना हो तो हम बिल्कुल आपको उपलब्ध है Mobile में, हमारा Mobile नंबर स्क्रीन में चल रहा है, तो आप हमसे बात कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। और हमसे जो भी जानकारी हो, अगर कोई अधूरी जानकारी रह गई हो तो आप हमसे जरूर पूछ सकते हैं। और अगर इस बात का विशेष ध्यान दें कि अगर जो भी जड़ी बूटी इस्तेमाल करते हो तो एक बार अपने डॉक्टर, वैद्य या जानकार से जरूर सलाह ले लें, क्योंकि आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां हैं, साइड इफेक्ट कुछ नहीं है। पर आपका स्वास्थ्य कैसा है, आपको कितना हजम कर सकते हो, कितना हजम नहीं कर सकते हो, तो जरूर एक बार पूछ करके आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को इस्तेमाल किया करें और आयुर्वेदिक जड़ी बूटी इस्तेमाल करें। जब तक के लिए सभी भाई बहनों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री कृष्ण, जय।